प्राणाय नमो यस्य सर्वमिदं वस्य यो भूतरस सर्वस्य ईश्वरो यस्मिन् सर्वं प्रतिष्ठितम्। समस्त सृष्टि के जीवन के आधार उस सच्चिदानंद परब्रह्म को प्रणाम है। आप सभी पधारे ज्ञानपीठ एक छोटी सी कुटिया में देश से आए हुए सभी विद्वजनों का मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ प्राणनाथ ज्ञानपीठ की तरफ से। धर्म प्रेमी सभी आत्मीय बंधुओं, माताओं, बहनों, व्यक्ति से समाज बनता है, समाज से राष्ट्र बनता है। वेद ने कहा है मनोर्भाव। मनोर्भाव का तात्पर्य क्या है? जो मानव योनि में जन्म लेने वाला जो भी जीव है, वास्तव में मनुष्य बने। मनुष्य का तात्पर्य क्या है? जिसमें देवत्व हो और देवत्व को भी परे करके वो ब्रह्म तत्व को प्राप्त कर उपनिषदों के इस कथन को सार्थक करे कि ब्रह्म विदो ब्रह्म एव भवति। आज देखा जाए तो धर्म के वास्तविक स्वरूप से आज समाज दूर होता जा रहा है। धर्म क्या है, इसके बारे में हमें बुद्ध के इस कथन को अंगीकार करना पड़ेगा कि जब सृष्टि नहीं थी तब भी धर्म था, जब सृष्टि नहीं रहेगी तब भी धर्म होगा। अथर्ववेद में चौदहवें कांड में एक मंत्र आता है जिसका पहला वाक्य है सत्येन उत्तबित्ता भूमि। यह पृथ्वी किससे टिकी हुई है? सत्य से टिकी हुई है। सत्य क्या है? जो अनादि काल से जैसा है अनंत काल तक रही वही सत्य है। सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म, जो सत्य है वही प्रकृष्ट ज्ञान स्वरूप है और वही ब्रह्म है। हम धर्म को किसी पूजा पद्धति से जोड़ लेते हैं, यहीं से चूक हो जाती है। धर्म के दस लक्षणों के बारे में जो मनु स्मृति में कहा है, वही वास्तव में यदि यदि हम धर्म के दस लक्षणों का पालन करते हैं, धृति क्षमा दमस्तेयम शौचम इंद्रिय निग्रह धी विद्या सत्यम क्रोधो दसकम धर्म लक्षणम। यदि हमारे अंदर धैर्य है, क्षमा है, हम मन को विषयों में जाने से रोकते हैं, चोरी के कर्म का परित्याग कर देते हैं। अभी बात हो रही थी अस्तेय की।
कोई भी सरकार आती है, कहती है कि हम संपन्नता ला देंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। सरकार के बस के नहीं है। यदि मनुष्य चोरी के कर्मों का परित्याग कर दे तो सभी रत्नों की प्राप्ति स्वतः ही हो जाएगी। ये योग दर्शन कहता है। अस्ते प्रतिष्ठायाम सर्वरत्न उपस्थानम। भारत ही नहीं, सारा विश्व यदि योग दर्शन के इस सूत्र का अनुसरण कर ले तो कहीं दरिद्रता नहीं दिखाई देगी। भारत में गरीबी इसलिए है क्योंकि दुर्भाग्य से कहिए, हमारे देश की ये परंपरा नहीं रही है, लेकिन वैदेशिक आक्रांताओं ने जो हमारी संस्कृति को विकृत किया, आज परिणाम यह है कि सब्ज़ी बेचने वाला हो चाहे दूध बेचने वाला हो, चाहे प्रशासन के अधिकारी हो चाहे मंत्री हो, सभी चोरी करते हैं। जिस दिन ये चोरी बंद हो जाएगी, भारत में कोई गरीब नहीं रहेगा। अस्ते धृति क्षमा दमस्त्यम शौचम इंद्रिय निग्रह, आंतरिक और बाह्य पवित्रता, इंद्रियों को विषयों में जाने न देना। बुद्धि सत्य को ग्रहण करने वाली हमारी बुद्धि हो, विद्या हो, विद्या वो सत, सा विद्या एवं मुक्ते। सत्यम अक्रोध हो, सत्य और क्रोध न करना। यदि दस लक्षण हमारे जीवन में है तो हम धर्म का वास्तविक पालन करते हैं। धर्म का मूल क्या है? मनु ने कहा वेदो अखिलो धर्म मूलम। धर्म के मूल है वेद। आज दुर्भाग्यवश सारत भारतवर्ष वेदों से दूर हो चुका है। एक ऐसा समय था जब सारा विश्व वेद का अनुगामी हुआ करता था। आज रशियन भाषा को देखिए, रशियन भाषा संस्कृत के बहुत निकटस्थ है। आप रशियन भाषा का उच्चारण कीजिए और संस्कृत का उच्चारण कीजिए तो आपको लगेगा कि इस रशियन भाषा का मूल हमारी संस्कृत से जुड़ा हुआ है। लेकिन आज दुर्भाग्य है, यदि भारत सरकार अभी कुछ वर्ष पहले संस्कृत को अनिवार्य किया था तो कितना हो हल्ला मच गया था। संसार को यह पता नहीं कि जिस समय यूरोप में कोई भी विश्वविद्यालय नहीं था, भारत में विश्वविद्यालय हुआ करते थे। आपको जानकर आश्चर्य होगा और आपने सुना होगा पौराणिक उक्तियों में कि भरद्वाज ऋषि के आश्रम में दस हजार विद्यार्थी रहते थे और दुर्वासा ऋषि के साथ दस विद्यार्थी रहते थे। एक एक ऋषि एक एक विश्वविद्यालय का रूप हुआ करता था। वैदिक ज्ञान के ह्रास से आज संसार विनाश के दावानल पर खड़ा है। जो सांप्रदायिक उन्माद जो फैल रहा है, इसका परिणाम क्या होगा कि सारा मानव समूह हो सकता है, कोई इस इतिहास को लिखने वाला कोई बचेगा कि नहीं बचेगा कि हमारे युग में वायुयान उड़ा करते थे या हमारे पास इतनी खोजें थी। क्योंकि मनुष्य की जब विकृतियां, जब मनोवृत्ति उफान पर होती है, तमोगुणी शक्तियों का बाहुल्य हो जाता है, तो परिणाम विनाश को ही निमंत्रण देना होता है। इसको कोई रोक नहीं सकता। योगेश्वर श्री कृष्ण भी सब कुछ प्रयास करके महाभारत को रोक नहीं सके थे, क्योंकि अवश्यम एव भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम। जब दुर्योधन, दुशासन और ये उनके जो मामा शकुनी की तिकड़ी ने जो विकृति की, उस दवानल में बेचारे कर्ण को भी पिसना पड़ा। और इन चारों के मंडल ने जो ज्वाला जलाई, उसमें अठारह अक्षौणी सेना को भस्म होना पड़ा। अठारह अक्षौणी सेना अर्थात सैतालीस लाख। क्यों? जो भी धर्म के मार्ग का उल्लंघन करता है, धर्म रक्षित रक्षित, जो धर्म की रक्षा करता है, धर्म छत्री के समान उसकी रक्षा करता है। लेकिन जो धर्म का विध्वंस करता है, धर्म कालदंड के समान उसका विध्वंस कर देता है। आज स्थिति यह है कि आज हिंदू समाज में एक हज़ार संप्रदाय हैं, बारह सौ जातियाँ हैं। हर जाति दूसरी जाति को छोटा कहना चाहती है। हर संप्रदाय कहता है कि केवल मेरा ही सिद्धांत सत्य है। और सच यह होता है कि वेद में क्या है, यह हिंदू समाज पूरी तरह जानना को इच्छुक भी नहीं है। हर संप्रदाय ने अपने एक सिद्धांत निश्चित कर रखे हैं, जो किसी मान्यताओं पर आधारित हैं, चाहे वो गीता पर आधारित हो, उपनिषद पर आधारित हो, पुराणों पर आधारित हो, या अपनी किसी भी मान्यता पर। 700 तो संप्रदाय ऐसे हैं जो किसी धर्म ग्रंथ को मानने से भी मना कर देते हैं। कोई भी विचारधारा आ गई, उसको संप्रदाय का रूप दे दिया। आप सोचिए, सभी नदियों में जो जल बहता है, वो जल किसका होता है? समुद्र का जल ही तो भाप बनता है। और वही भाप बादलों के रूप में पर्वतों पर बरसता है, उसी से नदियाँ प्रवाहित होती है, झीलों को प्रवाह मिलता है, झीलों में जल स्थित होता है। लेकिन यदि समुद्र का जल ही नहीं तो होगा तो क्या होगा? इसलिए कहा अनंतो वै वेदा, वेद में अनंत ज्ञान है। और वेद को उत्पन्न करने वाला कौन है? तस्मात् जात सर्वतः ऋचा समान जगरे छंदांस जग तस्मात् जो तस्मात् जात। उसी परमात्मा से ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद प्रकट हुए। आज आवश्यकता यह है कि संपूर्ण मान हिंदू समाज जो यह दावा करता है कि हमने सारी दुनिया को, सारे संसार को शांति का संदेश दिया है। हम जब शांति पाठ करते हैं तो गर्व से बोलते हैं कि देव शांति, अंतरिक्षम शांति, पृथ्वी शांति, आपस शांति, सब कुछ ठीक है। शांति का दीपक कौन जलाएगा? जो स्वयं सबल होगा। निर्धन निर्धन, असहाय, दुर्बल व्यक्ति कभी भी शांति का दीपक नहीं जला सकता, क्योंकि रूढ़िवादिता की आंधी में, कट्टरता की आंधी में वो शांति का दीपक बुझ सकता है। इसलिए शांति का उद्घोष शक्तिशाली व्यक्ति ही करता है। आप जानते हैं, एक ऐसा समय था जब सारा विश्व भारत में ज्ञान ग्रहण करने के लिए आता था। मनुस्मृति में कहा है, एतदेश प्रसूतस्य सकाशात अग्र जन्मना स्वसम चरित्रम शिक्षे रहना पृथिव्याम सर्वमानया। संपूर्ण पृथ्वी पर उत्पन्न होने वाले मनुष्यों ने भारत से शिक्षा ली है।
नैतिकता की शिक्षा ली है, सभी विद्याओं की शिक्षा ली है। लेकिन अंग्रेज़ों के ज़माने में हमारी स्थिति क्या थी? गाँव में एक पत्र पढ़ने वाला एक पटवारी भी मुश्किल से मिलता था। जिसमें संसार में कोई भी विश्वविद्यालय नहीं था, भारत में तक्षशिला, विक्रमशिला, नालंदा के विश्वविद्यालय थे। भारत उसमें भी विश्वगुरु बना हुआ था जब भारत पतन की तरफ़ जा रहा था। महाभारत के पश्चात वैदिक युग का पतन प्रारंभ हो गया, वामार्ग आया, पौराणिक युग आया और आज स्थिति देखी जाए, कड़वा सच है, मैं सबसे क्षमा चाहता हूँ इस बात को कहते हुए। कोई अपनी मान्यताओं पर प्रहार न समझे कि आज हिंदू धर्म में जो कुछ होता है, कहीं न कहीं सत्तर प्रतिशत वेदों से विरुद्ध होता है। मैं इस बात के लिए क्षमा चाहता हूँ। हमारी मान्यताएँ वह हैं जो वेद से विपरीत जाती हैं, क्योंकि हमने महाभारत काल के पश्चात की मान्यताओं को आधार बना लिया। सृष्टि के प्रारंभ में ब्रह्मा से लेकर महर्षि जैमिनी तक वैदिक युग रहा और उसके पश्चात महाभारत काल के पश्चात वाम मार्ग की वाम मार्ग आगे बढ़ता गया। वेद मंत्रों का उल्टा अर्थ हुआ, जिसके कारण गौतम बुद्ध को वेद और यज्ञों के विरुद्ध बोलने के लिए विवश होना पड़ा, क्योंकि उसमें गोमेध, अश्वमेध, नरमेध के नाम पर पशु बलि दी जाने लगी थी, मनुष्यों की भी बलि दी जाने लगी थी। आपको विदित होगा कि जरासंध ने कितने राजाओं को बध कर रखा था, वो, वह भी एक नरमेध यज्ञ करना था। नरमेध का अर्थ अर्थ होता है कि मरे हुए व्यक्ति का दाह संस्कार करना। लेकिन जब जीवित प्राणियों की बलि दी जाने लगी थी तो आप जानते हैं धर्म रक्षक योगेश्वर श्री कृष्ण ने जरासंध का वध करवाया था भीम के द्वारा। आवश्यकता यही होती है कि हम सत्य की तरफ़ चलें। जो सृष्टि के प्रारंभ में वैदिक ज्ञान प्रकट हुआ, यदि भारत उसका आचरण करता, भारत में वही परंपरा रही होती तो शायद हज़ार वर्षों की दासता हमें देखनी नहीं पड़ती। आज तो हम स्वतंत्र, स्वतंत्रता की सुगंधि में जी रहे हैं, लेकिन हमें आज से 800 वर्ष पहले पहले का साहित्य इतिहास हम भूल जाया करते हैं। आप देखिए, एक विदेशी आक्रांता आता है और भारतीयों के सिरों से मीनार बना देता है और ज़ोर से अट्टहास करता है। उस पीड़ा को शायद आज का संत वर्ग, विद्वत वर्ग बहुत कम एहसास कर सकता है, क्योंकि कहावत कही जाती है, जाके पीर न फटी भई वो क्या जाने पीर पर आई। आप सोचिए, चाहे चित्तौड़ की घटना हो जिसमें पद्मिनी तेरह हज़ार छत्राणियों के साथ जलती हुई चिता में प्रवेश करती है।
वह राणा संगा की पत्नी पुनः हज़ारों क्षत्रियों के साथ चीता में प्रवेश करती है। ऐसी कितनी घटनाएँ हुई। एक सीता के लिए मर्यादा पुरुषोत्तम राम ने लंका को राक्षसों से विहीन कर दिया था, लेकिन हज़ारों छत्राणियाँ चीता में जलने के लिए विवश होती रही थी। सभी कहते थे कि हमें क्या लेने देना, ब्राह्मण वर्ग कहता था कि हमें क्या लेने देना, हमें तो पढ़ना अपनाना है। वैश्य वर्ग कहता था कि हमारा कार्य तो केवल धनोपार्जन करना है, शूद्र को तो सबने तिरस्कृत कर दिया था। हम वैदिक काल की उसकी मर्यादा को भूल गए कि जिसमें ऐतरेय ब्राह्मण का रचनाकार कौन था? शूद्र था। जन्म के आधार पर कोई वर्ण व्यवस्था, जन्म जाति व्यवस्था नहीं निर्धारित होती थी। चातुर्वर्ण्य मया सिस्टम गुण कर्म विभाग सब हमने जातियों का को बढ़ावा दिया और ये जातियाँ जिसमें एक हिंदू दूसरे हिंदू से घृणा करता है। हम इतिहास के पन्नों को पलटे तो यदि ये जाति विकृति नहीं होती तो राणा संगा की बाबर से हार नहीं होती। सत्रह सौ इकसठ में मराठों की अहमद शाह अब्दाली से हार नहीं होती। इस जन्मना जाति व्यवस्था ने हिंदू समाज को एक दूसरे का शत्रु बना दिया। आप सोचिए, भगवान राम सबरी के जूठे बेर खाते हैं, उनको सुमंत से भी प्रेम है, उनको केवट से भी प्रेम है, और आज हम, हम कितनी घृणा की अग्नि में जल रहे हैं। एक हिंदू दूसरे हिंदू का छुआ खाने को तैयार नहीं है, एक हिंदू दूसरे हिंदू के पास बैठने को तैयार नहीं है। हमारी जिन भगवान राम को, योगेश्वर श्री कृष्ण को हम अपना आदर्श मानते हैं, हम कभी ये नहीं सोचते कि भगवान श्री कृष्ण ने दुर्योधन का मेवा छोड़ा था और विद्युत के घर का साग मांग करके खाया था। यदि हम अपने आदर्श महापुरुषों के, योगेश्वर श्री कृष्ण के, मर्यादा पुरुषोत्तम राम के पदचिन्हों पर चलें तो आप देखिए हमेशा इन्होंने समाज के तिरस्कृत व्यक्ति को गले लगाया था। और जब अंग्रेजों का युद्ध हो रहा था मराठों से, तो आप महार जाति के जिन दलितों को उन्होंने ठुकराया था, तिरस्कृत किया था, वही महार जात पेशवाओं के पतन का कारण बनी, अन्यथा अंग्रेज तो युद्ध से हार रहे थे। हमने जाति संकीर्णता को बढ़ावा दिया, वैदिक ज्ञान को छिपा दिया। आप सोचिए, जिस समय महमूद गजनवी आक्रमण कर रहा था, आजकल तो मैं एक बात कहूं कि एक मंदिर टूटता है तो हमें पीड़ा होती है, स्वाभाविक है, लेकिन कभी किसी ने इतिहास के पन्ने को पलटा है कि अकेले कुतुबदेव एक कुतुबुद्दीन ऐबक जो मोहम्मद गोरी का सेनापति था, केवल कन्नौज में ही एक हजार मंदिरों को तोड़ा था, और जो धन संपदा लूट कर ले जाई जाती थी एक दो ऊँटों पर नहीं, चाहे गोरी हो गजनी हो, सबने न जाने कितने कितने ऊँटों पर हीरे मोती लाद कर ले जाते थे। अब सोचिए, यदि यही धन बड़े बड़े विश्वविद्यालयों का निर्माण करता बड़े बड़े गुरुकुल होते बड़े बड़े वेद के, उपनिषद के, दर्शन के स्नातक बनकर निकलते। देश में बौद्धिक जागृति होती तो ये देश गुलाम क्यों होता? यदि हम अपने ही भाइयों को तिरस्कृत करें तो इसका परिणाम क्या होगा? रावण ने विभूषण को लात मारा था, उसका परिणाम रावण भुगता कि लंका में दीपक जलाने वाला भी कोई नहीं बचा। इसका कारण क्या है? यदि हम जिनको हम शूद्र कहते हैं, दलित कहते हैं, तिरस्कृत करते हैं, उनसे घृणा करने में हम अपना गौरव समझते हैं, कभी हमने सोचा है कि उनके गोत्र भी कौन है? उनके गोत्र भी तो ऋषियों के गोत्र हैं। ब्राह्मण वैसे मुखम आसित बाहुराजन्य कृता उरु तदस्य यद पदभ्याम शूद्र आ जाए। आप सोचिए, विष्णु भगवान के पैरों से, चरणों से गंगा निकलती है तो उसमें स्नान करने से तो हम मानते हैं कि हम मुक्ति को प्राप्त कर लेंगे। लेकिन जिस, जिनके चरणों से गंगा निकलती है तो वो पवित्र है और पृथ्वी भी पवित्र है। अथर्ववेद में कहा गया है, माता भूमि पुत्रो हम पृथिव्या। लेकिन शूद्र क्यों पवित्र हो गया? शूद्र से घृणा क्यों होती है? कि वह कहीं रास्ते में दिख जाता था। आज, आजकल तो स्थिति बहुत अच्छी हो गई, लेकिन एक समय ऐसा था दक्षिण भारत में यदि शूद्र कोई मार्ग से आता था तो शायद उसको घंटी बजानी पड़ती थी। इसी घृणा ने दक्षिण भारत में वैदेशिक मतों की प्रबलता का कारण बना। और जानते हैं धर्मांतरण का अर्थ क्या होता है? राष्ट्रांतरण। यदि सबकी मान धर्म बदल जाएगा तो राष्ट्र भी बदल जाएगा। आज पूर्वोत्तर भारत में क्या है? आप मंच नहीं लगा सकते। जैसे यहाँ खुला मंच लगाए हैं, आप चौराहे पर रखकर हिंदू धर्म ग्रंथों के बारे में कोई भी प्रचार नहीं कर सकते। न केरला में कर सकते हैं, न अरुणाचल में कर सकते हैं, न त्रिपुरा में कर सकते हैं, न मेघालय से कर सकते हैं। जब आप ज्ञान का प्रचार नहीं करेंगे तो क्या होगा? जो समाज ज्ञान से रहित हो जाता है वह समाज नष्ट हो जाता है। आज आपने अभी अशोक जी का वक्तव्य सुना था कि महाराजा छत्रसाल जी ने प्राणनाथ जी की छत्र छाया में दो सौ बावन युद्धों में औरंगज़ेब को टक्कर दी थी। आध्यात्मिक शक्ति से ही राष्ट्रीय शक्ति जागृत होती है। राष्ट्र की जागृति कब होगी? जब समाज में ज्ञान रहेगा। जब महमूद गजनवी आक्रमण करता था, गोरी के आक्रमण करते थे, वो राष्ट्र संगठित नहीं था, राजनीतिक रूप से भी संगठित नहीं था, सामाजिक रूप से भी संगठित नहीं था। संप्रदायों में देश बटा हुआ था, जातियों में बटा हुआ था, इसके अतिरिक्त छोटे छोटे राज्यों में बटा हुआ था। आप कहीं भी जाइए, समाज शिक्षा से दूर है। भौतिक शिक्षा तो होती रहती है, लेकिन आध्यात्मिक शिक्षा का भाव है। इसलिए जब तक धार्मिक शिक्षा की वृद्धि नहीं होगी, मैं सभी संत जनों से ये प्रार्थना करूँगा कि अपने हर मंदिर में, हर आश्रम में एक एक पुस्तकालय अवश्य खोलें। देश में जितने भी मंदिर हैं, यदि सभी मंदिरों में पुस्तकालय खोल दिया जाए तो आज देश में बहुत अधिक जागृति हो सकती है। सच तो बात यह है कि मैं किसी की भावना पर आघात नहीं करता, लेकिन ये कड़वा सच है कि गुजरात और महाराष्ट्र में गणेश जी की मिट्टी की मूर्ति बनाकर पुनः बहा दी जाती है। इधर भी देखिए, यदि सारी धन, यदि आपकी मूर्ति पर श्रद्धा है तो उसकी पूजा कीजिए, लेकिन जो नदियों में प्रवाहित होने वाली प्रक्रिया है, इससे अरबों रुपये का जो धन होता है, आप उन्हीं से गांव-गांव में गुरुकुल खोलें, गांव-गांव में एक एक विद्वान हो जो धर्म ग्रंथों का उपदेश दे, क्योंकि यदि आप वेद की ज्ञान की रक्षा करते हैं, गीता के ज्ञान की रक्षा करते हैं, तो देश में जागरूकता रहेगी। जिसमें गोरी गजनी के आक्रमण हो रहे थे, यदि गीता के दस श्लोक भी याद करा दिए जाते, गीता क्या कहती है कि उत्तिष्ठ कौन्तेय न एव पापम अवश्य, उठो अर्जुन, तुम तुम्हें पाप नहीं लगेगा क्योंकि तुम्हें धर्म की रक्षा के लिए युद्ध करना है। देश संगठित हो सकता था। महमूद गजनवी आक्रमण करता है और पचास हजार हिंदू रोते बिलखते अपनी गर्दन कटा देते हैं। आप सोचिए, यदि पचास हजार हिंदू तैयार हो जाते हैं, गर्दन कटवाने की क्या जरूरत है, रोने की क्या जरूरत थी। वेद ने सिखाया कि अयम में हस्तो भगवान, यह मेरा हाथ ही भगवान है, अयम में भगवत तरह, अयम में हस्तो विश्व भेजो, अयम शिव अभिमर्शना। लेकिन वेद की शिक्षा को देने वाला कौन था उसमें? उस समय सोमनाथ के मंदिर में एक भी विद्वान नहीं था। जरूर था पंडित पुजारी अवश्य, लेकिन कोई विद्वान नहीं था। यदि कोई चाणक्य होता, कोई विदुर होता, तो मुझे नहीं लगता कि देश गुलाम हो सकता था, क्योंकि केवल शस्त्रों से युद्ध नहीं लड़ा जाता, युद्ध तो कम से कम बौद्धिक धरातल पर लड़ा जाता है। जब सिकंदर ने भारत में आक्रमण किया था तो उस समय भारत की रक्षा के लिए चाणक्य था। वास्तविक लड़ाई तो अरस्तु और चाणक्य के बीच थी। सिकंदर और चंद्रगुप्त तो एक मोहरे थे। उसी तरह से यदि बौद्धिक ज्ञान का ह्रास हो गया तो राजसत्ता भी कमजोर हो गई, वो भी स्वार्थों में लड़ते लड़ते अपनी शक्ति को खो बैठी, जिसका परिणाम हुआ गोरी और पृथ्वीराज का युद्ध, जिसमें जयचंद के विश्वासघात के कारण देश गुलाम हुआ। अंग्रेजों के समय भी यही था, हमारी राष्ट्रीय भावना कमजोर थी। यदि धार्मिक भावनाएं विकृत होंगी, ज्ञान का प्रकाश नहीं होगा, तो क्या होगा? अज्ञानता फैलेगी। अज्ञानता के अंधकार में अंध परंपराएं फैलती हैं। अंध परंपराओं के कारण धर्म और समाज विघटन की तरफ जाता है, और जब धर्म और समाज विघटन होगा तो राष्ट्र का भी पतन होता है। नैतिक आदर्शों की रक्षा कौन करेगा? केवल ज्ञान करेगा। आवश्यकता यह है कि समाज एक सच्चिदानंद परब्रह्म की उपासना पद्धति पर चले। गीता के तेरहवें चौदह अध्याय में योगेश्वर श्री कृष्ण ने अव्यभिचारिणी भक्ति का उपदेश दिया है। क्या कहा है? सतु भक्ति योगेन अव्यभिचारिणी। लेकिन क्या आज का हिंदू गीता के इस कथन को मानेगा नहीं, क्योंकि वो सांप्रदायिकता से जुड़ा है। उसके लिए वेद का कथन अमान्य है, गीता का कथन अमान्य है। वो कहेगा कि हम वेद का सम्मान करते हैं, योगेश्वर श्री कृष्ण की पूजा करते हैं, लेकिन योगेश्वर श्री कृष्ण के निर्देशों का पालन नहीं करेगा। वेद को कहेगा कि हम मानते हैं कि ईश्वरीय ज्ञान है, लेकिन वेद की बातों को नहीं मानेंगे, क्योंकि वह कहीं ना कहीं सांप्रदायिक कट्टरता से जुड़ा हुआ है। आवश्यकता यह है कि हम पहले एक सच्चिदानंद स्वलीला अद्वैत पर ब्रह्म से जुड़े, जिसको उपनिषदों में कहा गया है अक्षरात परता परा उत्तमा पुरुषत्व परमात्मा इति उदाहरता। योगेश्वर श्री कृष्ण का वचन है कि क्षर अक्षर से परे जो उत्तम पुरुष है वही अक्षरातीत है। यस्मात् क्षरात अतीतम अक्षरात अपि च उत्तम वेदे च लोके अस्मिन् प्रार्थिता पुरुषोत्तम। जो पुरुषोत्तम है, अक्षर अक्षर से परे उत्तम पुरुष, वही सबके उपास्य, वही सबका उपास्य होना चाहिए। सच्चिदानंद परब्रह्म सभी भारतवासियों के मन में ये प्रेरणा पैदा करें। मैं तो प्रार्थना करता हूँ कि वे अपने आत्म गौरव को समझें कि एक ऐसा समय था, चाहे यूरोप हो, अमेरिका हो, ऑस्ट्रेलिया हो, सब में भारतीय संस्कृत फैली हुई थी। आज हम सिमटते सिमटते एक छोटे से देश में सम्मिलित हो गए हैं और यहाँ भी पता नहीं कब क्या हो जाए, कुछ नहीं कहा जा सकता। कब ये भी देखने में आता है, कल को जो गाय को माता कहता था वो गाय को मांस खाने के लिए विवश हो जाता है। क्यों? ये हमारी कमजोरी है कि बहत्तर लाख महात्मा जिस देश में रहते हों उस देश में धर्मांतरण की घटनाएं घटती होती हैं। कोई ये नहीं सोचता है कि जो भारत राष्ट्र में वेदों की ध्वनि ही नहीं रहेगी, उपनिषदों की गुजी ही नहीं रहेगी, जिस देश ने सारे संसार को चौदह शब्दों में अष्टाध्यायी का अष्टाध्यायी व्याकरण दिया, और जिस देश में महाभाष्य के विद्वान होते हुए एक से एक वेद के स्नातक हुआ करते थे, आज उस देश में कहीं वेद की ध्वनि देखने को नहीं मिलती, उपनिषदों का चिंतन देखने को नहीं मिलता। जिस देश में वेदांत के बड़े-बड़े विद्वान हुआ करते थे, आज उसकी गूंज कहाँ चली गई है। इसके लिए आवश्यकता यह है, गांव-गांव में हर पांच गांव पर कम से कम एक गुरुकुल की तो स्थापना हो। हर गांव में जितने मंदिर हैं सभी मंदिरों में छोटे बड़े पुस्तकालय रखे जाएं। जनता आए, भगवान को अपने जो चढ़ाना वो चढ़ाए, लेकिन उस मंदिर में जाकर कुछ देर बैठकर कुछ अध्ययन करे। हर मंदिर से ज्ञान का प्रकाश हो, तभी यह आवश्यक है कि हमारी कमजोरियां दूर हो पाएगी। योगेश्वर श्री कृष्ण ने क्या कहा है? ईश्वर सर्वभूतानां हृदय देशे अर्जुन तिष्ठति। हे अर्जुन, सभी प्राणियों के हृदय मंदिर में परमात्मा है। आज से लाखों वर्ष पहले याज्ञवल्क्य ने डिंडिम घोष के साथ जनक की सभा में कहा था कि यो आत्मन तिष्ठति अंतरो यमात्मा न वेद यस आत्मा शरीरम। जो आत्मा के अंदर अंतर्यामी रूप से परमात्मा है उसको कोई जानता नहीं। इसलिए आज ऋषियों के उद्घोष पर्दे के पीछे हैं। वेद का ज्ञान, उपनिषद और दर्शन का ज्ञान पर्दे के पीछे है। इसको हम प्रकाश में लाएँ। हम मंदिरों का सौंदर्यीकरण करने की अपेक्षा ज्ञान का सौंदर्यीकरण करें। हर हृदय को परमात्मा का मंदिर बनाएँ ज्ञान के प्रकाश से, परमात्मा के ध्यान से। और यदि हम ज्ञान और प्रेम की गंगा बहाते हैं, जैसे जिस देश में गंगा यमुना बहती है तो इस जीवन, देश को जीवन दान देती है। ज्ञान और प्रेम की सरिता जिस दिन प्रवाहित होगी, उस दिन हमारा देश डिम डिम घोष के साथ कह सकेगा कि संसार के लोगों, सारे संसार का मार्गदर्शन करने के लिए भारतवर्ष आज भी अग्र अग्रसर है। इसमें संत वर्ग को बहुत बड़ी भूमिका निभानी होगी, विद्वत वर्ग को भी भूमिका निभानी होगी, और ये तभी होगा जब हम सांप्रदायिक कट्टरता को छोड़कर एक रूप हो जाएँ, जन्मना जाति व्यवस्था को छोड़कर कर्मानुसार वर्ण व्यवस्था को प्रोत्साहन दे, हम हर भारतीय को गले लगाएँ, हम घृणा की उन चिंगारियों को अपने से दूर रखें। एक चिंगारी क्या होती है? पूरे वन को जला देती है। हम एक से घृणा करते हैं, वो दूसरे से घृणा करता है, परिणाम क्या होता है? सारा भारतवर्ष टुकड़े टुकड़े में विभाजित हो जाता है। आज जैसे कि मैंने कहा, जब तैमूर लंग भारत में आया था तो आप देखिए क्या स्थिति थी। कोई राजनीतिक सत्ता उसका मुकाबला नहीं कर पा रही थी। यहाँ की खाप पंचायतों ने इकट्ठे होकर लगभग एक लाख के आसपास सेना का निर्माण कर लिया था। और जो तैमूर लंग भारत में आया था, डेढ़ लाख की घुड़सवारों की सेना लेकर जब वापस लौटने लगा तो उसके पास केवल तीस हजार घुड़सवार बचे थे, एक लाख बीस हजार घुड़सवार वीर गति को प्राप्त हो चुके थे। यदि सौ करोड़ इस देश में हिंदू रहते हैं, सौ करोड़ हिंदुओं में यदि बीस प्रतिशत भी जिस दिन वेद उपनिषद दर्शन ग्रंथों को पढ़ने लगेंगे, उस दिन भारत के स्वर्णिम भविष्य को कोई रोक नहीं सकेगा। इसलिए आवश्यकता है कि हम उस शाश्वत ज्योति को पुनः प्रज्वलित करें जो कहीं ना कहीं गुमनामी के अंधेरे में है। प्राणनाथ जी की वाणी उसी सत्य को अपनी भाषा में, हिंदुस्तानी भाषा में सरल तरीके से प्रस्तुत करती है, ज्ञानपीठ से जिसको एक सौ तैंतीस भाषाओं में अनुवादित किया जा चुका है। मैं आशा करता हूँ कि मेरी आवाज़ जहाँ तक भी पहुँची रही हो, हमारा यह दृढ़ संकल्प होना चाहिए कि हम कर्मकांडों में धनराशि ज़्यादा न खर्च करके शिक्षा में खर्च करें, धार्मिक शिक्षा को बढ़ावा दें, ध्यान की प्रवृत्ति को बढ़ावा दें, जिससे अंधविश्वासों का उन्मूलन किया जा सके। सत्य की ज्योति यदि जलती रहती है तो मैं समझता हूँ हमारा देश कभी भी उस हजार साल की दास्ता को पुनः नहीं दोहरा पाएगा, क्योंकि महाभारत काल तक स्वयंभू मनु से लेकर धर्मराज युधिष्ठिर तक सभी चक्रवर्ती सम्राट भारतवर्ष में हुए हैं। हमें इस गौरव को याद रखना चाहिए। हम पराधीन होने के लिए नहीं बने हैं, लेकिन हमें इतिहास आज विकृत रूप में पढ़ाया जाता है। अंग्रेज, अंग्रेजों ने एक मंत्र सिखा दिया, हिंदुस्तानियों तुमको शासन करने नहीं आता। उनको ये पता नहीं कि भारत ने ही शासन करना संसार को सिखाया है। जहाँ बृहस्पति जैसे आचार्य हुए और शुक्राचार्य ने राजनीति सिखाई, चाणक्य ने राजनीति शास्त्र सिखाया, भारत ने सारे संसार को शासन करना सिखाया था। लेकिन जब ज्ञान लुप्त हो जाता है, अज्ञानता के अंधकार में ये देश रहा, तो स्वाभाविक है अज्ञानी, अज्ञानता का दंड तो हमें भुगतना पड़ा। हजार वर्षों की दासता में सिसकते सिसकते हम अपने अतीत के गौरव को भी भूल चुके हैं। मैं आशा करूंगा कि सभी संत महापुरुष जन मेरी प्रार्थना को स्वीकार करेंगे और ज्ञान की ज्योति जलाने के लिए सबको ध्यानावस्थित होकर उस सच्चिदानंद परमात्मा का ध्यान करने के लिए प्रेरित करेंगे। क्योंकि यदि ये दो कार्य हो गया तो मुझे आशा है कि धार्मिक विकृतियां भी दूर होंगी और सारे विश्व का भी कल्याण होगा। यदि भारत सही मार्ग पर चल गया तो सारे संसार को चलने के लिए विवश कर सकता है। मेरे वचनों से किसी की भावना को ठेस पहुंची हो तो मैं क्षमा चाहता हूं और मैं आशा करूंगा कि आप सकारात्मक दिशा में इस बात का प्रयास करेंगे कि सभी भारतीय सबको आत्मा के दृष्टि से देखें, क्योंकि हमारी संस्कृत का मूल उद्घोष है आत्मोत सर्वभूतेषु यः पठेत् स पंडिता। जिस गीता में कहा है कि विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणे गवे सुन चवे सोपाके च पंडिता समदर्शिता। यदि ये देश ब्राह्मण में, गाय में, कुत्ते में, चंडाल में एक चेतना को देखने की बात करता है, फिर जाति के नाम पर आपसी घृणा क्यों, संप्रदाय के नाम पर आपसी घृणा क्यों? इसलिए संप्रदाय और जाति पात से परे होकर सबको एक परम तत्व की तरफ चलना चाहिए। एक सच्चिदानंद परब्रह्म, एक उपासना पद्धति ध्यान के और एक मूल धर्म ग्रंथ वेद। और जो भी किसी भी बात को यदि वेदों से मिलान नहीं होता तो मनु ने कहा है वेदो अखलु धर्मूलम, तो वेद के विपरीत विपरीत कोई भी मान्यता मान्य न की जाए तो मैं समझता हूँ हमारी सांप्रदायिक कट्टरता भी दूर हो जाएगी और इसी में सबका कल्याण निहित है। प्रणाम।